अब रुक करते हैं खबरों का। अमेरिका के कम से कम पाँच राज्यों में शुक्रवार शनिवार की रात एक साथ आए कई साइक्लोन आपस में जुड़ जाने के कारण भारी तबाही मच गई है। केंटकी राज्य में ही 100 लोगों के मारे जाने की खबर है और कई लोग अब भी मलबे के नीचे दफन हैं। यहाँ सबसे ज्यादा तबाही मेफील्ड में हुई है, जिसे सभी साइक्लोन का ग्राउंड जीरो माना जा रहा है। मेफील्ड में एक मोमबत्ती फैक्ट्री के गिरने से 18 लोगों की मौत हो गई है। वहीं इलिनोइस राज्य में एक कंपनी का वेयरहाउस ध्वस्त हो गया, जिसके मलबे में करीब 100 कर्मचारी दब गए हैं। वहीं केंटकी के गवर्नर ने कहा कि यह राज्य के इतिहास का सबसे भयानक तूफान है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ट्विटर अकाउंट हैक हुआ था, जिसके बाद अब सरकार एक्शन में आ गई है। अकाउंट किसने हैक किया, इसकी जांच के लिए सरकार लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रही है। सूत्रों ने बताया कि सीईआरटीएन को इस काम में लगाया गया है और वो हैकिंग के सोर्स का पता लगाने की कोशिश कर रही है। इसके लिए सरकार ने Indian computer emergency response team यानी कि सीईआरटी इनकी टीम को काम में लगाया है। हैकिंग की तह तक जाने के लिए टीम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रही है। दरअसल सीईआरटी इन केंद्र सरकार की एजेंसी है जो ministry of electronics and information technology के अधीन काम करती है। इसका काम भारत सरकार की हैकिंग और फिशिंग जैसे साइबर खतरों से निपटना है। ये एजेंसी भारतीय इंटरनेट डोमेन की सुरक्षा संबंधी काम भी देखती है।